हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Chulbul Hulk में। तो आप सभी वेट कर रहे थे एप्पल के इवेंट का, तो इवेंट ख़त्म हो चुका है और iPhone 15 लॉन्च हो चुका है। तो मैं आपको आईफोन के बारे में बता देता हूँ क्या चेंजेस हुए हैं आईफोन में, iPhone 15 Pro में और iPhone 15 Pro Max में क्या चेंज हुए हैं, मैं उसका अपडेट बता देता हूँ। ये first look है आपकी स्क्रीन पर जो आप देख रहे हो iPhone 15 Pro और Pro Max का। तो इसके बारे में जो भी इवेंट में बताया गया है, मैं शॉर्ट में आपको अपडेट दे देता हूँ कि क्या-क्या चेंज हुआ है। तो पहला अपडेट हुआ है चेंज, अब स्टेनलेस स्टील की जगह टाइटेनियम बॉडी आई है, जो कि वेट कम होगा इसका आईफोन का प्रो सीरीज़ का। फर्स्ट यही है कि टाइटेनियम बॉडी आई है चेंज होकर स्टेनलेस स्टील की जगह। और जो चेंज हुआ है वो आप देख सकते हो, पहले जो था स्लाइड साइलेंट स्विच था, अब उसे चेंज करके एक्शन बटन में कन्वर्ट कर दिया गया है, जो कि सिर्फ प्रो और Pro Max सीरीज़ में है। और आप देख सकते हो ये चेंज इस बटन के थ्रू आप सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको इस चीज़ से क्या यूज़ करना है। तो एक ये चेंज हुआ है, आया है ए सेवेंटीन प्रो, ये प्रोसेसर नया आया, पहले ए सिक्सटीन था जो कि 15 और 15 प्लस में आया है, और 15 Pro और Pro Max में ए सेवेंटीन प्रो प्रोसेसर आया है। और अगर आप गेमर हो तो आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है ये आईफोन प्रो 15 Pro और Pro Max. और क्या अपडेट आया है, कैमरे में 48 मेगापिक्सल मेन कैमरा है, जो कि पहले भी था, लेकिन इसके लेंस अपग्रेड कर दिए गए हैं जिससे पिक्चर ज़्यादा क्लियर आएगी। दूसरा जो लेंस है वो 12 मेगापिक्सल का है, अल्ट्रा वाइड कैमरा है, ये आप देख सकते हो। और थर्ड जो है वो 12 मेगापिक्सल ही है माइक्रो वाला। बाकी इसका ऑप्टिकल जूम जो है वो बढ़ा दिया गया है, 120 एम एम है, ये आप देख सकते हो स्क्रीन पे। और नेक्स्ट अपडेट जो है वो है टाइप सी पोर्ट चेंज कर दिया गया है। पहले लाइटनिंग पोर्ट चलता था इनका, अब जाके इन्होंने टाइप सी आईफोन में दे दिया है। तो ये मेन अपडेट थे जो आईफोन में चेंज किए गए हैं। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे ही आपको आगे अपडेट मिलते रहेंगे। Bye guys.